नमस्कार दोस्तों, slumdog entertainment पर आप सभी का फिर से एक बार स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे गायकी में चारों तरफ चर्चा बटोर रही है Anupama Chakraborty Srivastava. जी हां दोस्तों, Anupama Chakraborty Srivastava एक जानी मानी गायिका हैं। कई वर्षों से राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर वह गायकी कर रही हैं। गायन के क्षेत्र में ही उन्हें दुबई में मेलोडी क्वीन ऑफ UAE के सम्मान से नवाजा जा चुका है। International Indian icon US Chicago में वह मशहूर संगीतकार जतिन पंडित के साथ जज रह चुकी हैं। देश में ही नहीं विदेशों में हजारों शो कर चुकी अनुपमा एक बेहतरीन सिंगर हैं, जिनकी पकड़ बॉलीवुड गायन के साथ गजल और भजन जैसे गीतों में भी है। किशोर कुमार के गीतों से यह बहुत प्रभावित है। साथ ही लता मंगेशकर और आशा भोसले को बेहद पसंद करती है। वह हिंदी के अलावा कई प्रादेशिक भाषाओं जैसे तमिल, तेलुगु, कन्नड़, गुजराती, मराठी, भोजपुरी आदि में भी गीत गा चुकी हैं। हाल ही में रिलीज हुई हुमा कुरैशी और राजकुमार राव अभिनीत film Monica oh my darling में इनके दो गाने हैं, जिसमें ये एक जिंदगी श्रोताओं का पसंदीदा गीत बन गया है। सोशल मीडिया में यह गाना ट्रेंड कर रहा है। Anupama Chakraborty Srivastava बनारस की पृष्ठभूमि से है और बचपन से गीत संगीत के प्रति उनका विशेष आकर्षण रहा है। विद्यालय और स्नातक की शिक्षा में उनका एक विषय गीत संगीत भी था। उन्होंने संगीत की शिक्षा भी ली है। प्रारंभ में बनारस के लगभग सभी रेडियो में अनुपमा का ही गीत बजता था। बाद में मुंबई आकर इन्होंने अपनी गायकी को शिखर तक पहुंचाया। आशा भोसले ने जिन उस्ताद से गायकी की शिक्षा ली, उन्हीं शिक्षक गुरु गोविंद प्रसाद जयपुर वाले से गायकी से गुरु उन्होंने सीखे। उसके बाद उनके पुत्र भवदीप जयपुर वाले से भी गायन ज्ञान की शिक्षा अनुपमा ने ली है। बॉलीवुड के लगभग सभी महान गायक और संगीतकारों के साथ देश और विदेश में अनुपमा ने कई शोज किए हैं और साथ में गाने भी गाए हैं, जिनमें प्रमुख हैं किशोर कुमार, अमित कुमार, कल्याण जी आनंद जी के आनंद जी, राजेश रोशन, पंचम दा, नौशाद, उदित नारायण, सुरेश वाडेकर, अभिजीत भट्टाचार्य, सुदेश भोसले, विनोद राठौर आदि। भारत के अलावा लगभग आधी दुनिया में अनुपमा शो कर चुकी हैं और अभी भी कर रही हैं, जिनमें ईस्ट और South Africa, Singapore, Oman, Abu Dhabi, Bahrain, London, Holland, Sri Lanka आदि देश शामिल हैं। गायन के क्षेत्र में इन्हें कई सम्मान भी मिले हैं। इनके आगामी शो जयपुर, गुजरात, मुंबई और अमेरिका में होने वाले हैं। अनुपमा ने हिंदी फिल्मों, प्रादेशिक फिल्मों और एल्बमों में अपनी आवाज़ का जादू बिखेरा है। फिल्म शोला बारूद, बसंत ऋतु, जय मेहर धाम की में उन्होंने प्लेबैक सिंगिंग की है। अनुपमा के म्यूजिक एल्बम पहला पहला प्यार को अभिनेता आमिर खान ने रिलीज किया था। बॉलीवुड के महानायक अमिताभ बच्चन से अनुपमा के गायन को सराहना मिल चुकी है। तो फ्रेंड्स, slumdog entertainment के बॉलीवुड लेटेस्ट में इतना ही। उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा और अगर अच्छा लगा होगा तो लाइक, कमेंट, शेयर, सब्सक्राइब और फॉलो जरूर करें और बने रहे हमारे साथ में बॉलीवुड लेटेस्ट अपडेट के लिए। मिलते हैं फिर किसी दूसरे अपडेट के साथ, तब तक के लिए take care, have a nice day.